When the moon is between the earth and the sun, we do not see it at all. जब मून, जब मून अर्थ और सन के बीच में होता है, ठीक है, तो हम इसे बिल्कुल नहीं देखते। Okay, this is called the new moon. तो हम इसे क्या कहते हैं? This is called the new moon. ये हाँ, तो हम इसे न्यू मून कहते हैं। Position A, position A figure 4.12 में हम देख सकते हैं न्यू मून को। ये है पोजीशन ए, ये पोजीशन, सॉरी, पोजीशन ए में हम देख सकते हैं जब, आ, जब मून जो है, ठीक है, जब मून, ये मून जो है पोजीशन ए में न्यू मून है, ठीक है ना, पोजीशन, पोजीशन ए में न्यू मून है, जो कि जब अर्थ और सन के बीच में होता है, ये हुआ अर्थ, ये हुआ सन, तो सन के बीच में होता है तो हम इसे बिल्कुल नहीं देखते, ठीक है ना, ये दिखता ही नहीं है। And in 2 और 3 days time the moon looks like this, this is crescent moon, ठीक है। जब, अ, 2 से 3 डेज होते हैं, ठीक है ना, तो मून इस टाइप से दिखाई देता है। ये आप 4.12 में देख सकते हो, ये इस टाइप से दिखाई देता है, ये है क्रिसेंट मून, ठीक है, इस टाइप से दिखाई देता है। एक minute, within a week, within a week, एक सप्ताह के अंदर, ठीक है ना, we see half of the moon, हम हाफ मून देखते हैं, ठीक है ना, हाफ मून देखते हैं, तो इसे हम कहते हैं फर्स्ट क्वार्टर। आप यहाँ देख सकते हो कि 1 वीक के अंदर क्या होता है कि आपको इस टाइप से ये हाफ मून दिखाई देगा, ये, तो इसे हम कहते हैं फर्स्ट क्वार्टर, ठीक है, क्योंकि ये जो पार्ट जा रहा है इधर से, ये बढ़ता हुआ जाता है, ठीक है ना, ये बढ़ रहा है। ओके, नेक्स्ट है आपका When we see more than half of the moon it is called the gibbous moon ठीक है? जब हम हाफ़ से ज़्यादा देखते हैं मून को, ठीक है तो उसे हम कहते हैं गिबस मून थोड़ा उभरा उभरा हुआ रहता है वो, ठीक है? आप यहाँ पर देख सकते हो फिगर में, ये है आपका गिबस मून ठीक है? ये क्रिसेंट ये न्यू मून ठीक है? ये क्रिसेंट मून ये हाफ़ मून बोल सकते हो उसको आप, जो कि फ़र्स्ट क्वार्टर है, और ये है गिबस मून ठीक है? बढ़ता हुआ, ठीक? तो ये बढ़ते बढ़ते हुए जा रहा है, ओके, सर्कल में। एंड इन टू वीक्स, जब जब टू वीक्स हो जाते हैं, इन टू वीक्स टाइम, जब टू वीक्स टाइम हो जाते हैं, ठीक है ना, दो सप्ताह लगभग हो जाते हैं, दो दो सप्ताह के अंदर क्या होता है कि we see the full moon position B four point twelve में आप देखो तो फुल मून आपको दिखाई देता है। जब टू वीक्स लगभग हो जाते हैं, टू वीक्स टाइम हो जाते हैं, तो टू वीक्स टाइम में आपको क्या होता है कि ये फुल मून, ठीक है, पोजीशन बी है तो फुल मून आपको दिखाई देता है, ठीक है। आपने फिगर में देखा कि ये न्यू मून, ये न्यू मून जो है, जो अर्थ और सन के बीच में होता है तो हम उसे बिल्कुल भी नहीं देख पाते हैं ना, बिल्कुल नहीं आ, देखते हैं, तो वो न्यू मून होता है, ठीक है। उसके बाद हो जाता है ये क्रिसेंट मून, ठीक है, ये बढ़ते हुए क्रम में, ठीक है ना, ये बढ़ता जा रहा है ये। एंड फिर हो जाएगा हाफ मून, ठीक है ना, थर्ड में हाफ मून हो जाता है, फर्स्ट क्वार्टर कहते हैं इसे, ठीक है। उसके बाद गिबस मून फोर्थ में, ठीक है, फिर फिफ्थ में हो जाता है आपका फुल मून आ जाता है बी, ठीक है। और ये फिर आ, फिर ये वार्निंग करता हुआ, ठीक है, ये घटता हुआ जाता है, ये घटता हुआ जाएगा, फिर उसी पोजीशन में आ जाता है वो, ठीक है। ये बढ़ते हुए आ, सर्कल में जा रहा है, ठीक है, और ये घटते हुए, ठीक है, घटते हुए जाता है, फिर न्यू मून हो जाता है वो, ठीक है। तो I hope you all students are understood. Thank you.